Hello everyone, welcome to Target for IQ. आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। माई सेल्फ रविंद्र कुमार। तो स्टूडेंट्स, आज स्टार्ट करते हैं फोर्थ September के करंट अफेयर से। तो एक बार जो भी नई वर्ष हैं तो वो सभी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और प्रेस द बेल आइकन ताकि करंट अफेयर की कोई भी नई वीडियो की अपडेशन आपसे छूट ना पाए। अगर हाँ, आप BIHAR CIVIL JUDGE या APO के लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। चलिए, आपको पता ही है वीडियो के लास्ट में हम आपसे क्वेश्चन पुटअप किया करते हैं, तो कल की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। तो कल की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था, हाल ही में एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो आपको पता नहीं चाहिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया। काफ़ी स्टूडेंट ने आंसर दिया, कोशिश किया करें सभी स्टूडेंट्स आंसर देने की। और चलिए आज के क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, वित्त मंत्रालय के अनुसार अगस्त 2020 में कुल कितना जीएसटी कलेक्शन हुआ है? यानी कि according to finance minister total GST collection in August 2020, तो ये हुआ है छियासी हज़ार चार सौ उनचास करोड़ रुपए। ये भी आप याद रखिएगा, करोड़ों में है ये टर्म, तो इतना आपको याद रखना है डायरेक्टली। और बात करें वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर कौन है इस समय, तो वो हैं निर्मला सीतारमण जी हैं, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण। और बात करें जीएसटी इन्फोर्समेंट में कब आया था, तो 1 जुलाई 2017 से आया था, ये भी आपको याद रखना है। और बाकी इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं जीएसटी से रिलेटेड वो आपको बताई दी गई हैं। और इसमें एक अमेंडमेंट था जीएसटी से रिलेटेड जो 101, एक सौ एकवां संविधान संशोधन था, उससे इन्फोर्समेंट में आया था जीएसटी, ये भी आपको इतना याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 से देखते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में मिशन कर्मयोगी की शुरुआत की गई, यह संबंधित है। मिशन कर्मयोगी डायरेक्टली आपको यह याद रखना है कि किससे संबंधित है, मिशन कर्मयोगी रिलेटेड विच, तो ये है सिविल सेवकों से, यानी कि सिविल जो सर्विसर्स होते हैं उनसे रिलेटेड है मिशन कर्मयोगी, ठीक है। तो इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। हाल ही में जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020 में भारत का स्थान है। वैश्विक नवाचार सूचकांक means global innovation index, global innovation index 2020 में भारत का क्या स्थान है, तो वह है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 48, और इससे पहले कितना था, बावन, 52। तो ये तो आपको याद रखना है। अब ये वैश्विक नवाचार सूचकांक होता क्या है, इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, कितने इनोवेशन और कितने पेटेंट हमारे देश के युवा प्राप्त कर रहे हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए। और अगर इसको बात करें जारी कौन करता है, तो इसको वीपो संस्था है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, ठीक है, WIPO, sorry world intellectual property organisation, ये इसको जारी करता है। ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पर, इंडेक्स नहीं है, तो ये जारी करता है। और इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था वीपो का, वो हुआ था 1967, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड है। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं। हाल ही में कोल इंडिया लिमिटेड ने वर्ष 2023-24 तक कितनी परियोजनाओं पर 1.22 लाख करोड़ रुपए का निवेश करने का फैसला किया है? इंपॉर्टेंट है। तो ये क्या है? 500 परियोजनाओं पर। कितनी? 500 परियोजनाओं पर। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। और आपको पता होना चाहिए यहीं से कि वर्तमान में जो केंद्रीय कोयला एवं खान मंत्री हैं, mean central coal and mines minister जो हैं, वो प्रहलाद जोशी हैं। कौन है? प्रहलाद जोशी जी हैं। और कोल इंडिया लिमिटेड की बात करें तो इसका इस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था कोल इंडिया लिमिटेड कंपनी का, वो 1975 1975 और हेडक्वार्टर कोलकाता है, ये भी आप याद रखेगा। और इसके जो वर्तमान में डायरेक्टर है वो कौन है? प्रमोद अग्रवाल जी हैं। कौन है? प्रमोद अग्रवाल जी। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भूविज्ञान और खनिज संसाधनों के क्षेत्र में भारत और किस देश से सहयोग को मंजूरी दी है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मंजूरी दी है फिनलैंड से। फिनलैंड से याद रखिएगा, फिनलैंड के जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं वो साउली निनिस्टो हैं। कौन है? साउली निनिस्टो। और फिनलैंड की राजधानी कैपिटल जो है वो मिन्स्क है। तो आप इतना इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। अगर फिनलैंड की हम लोकेशन देखें तो ये यूरोपीय कंट्री है फिनलैंड, और इसके इधर नॉर्वे है ऊपर, ठीक है, नॉर्वे है ऊपर, और साइड में स्वीडन है और इधर रशिया है। तो रशिया से बाउंड्री टच करता है जो यूरोपीय रशिया है उससे फिनलैंड, ठीक है। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। हाल ही में भारत ने कितने चाइनीज़ ऐप पर बैन लगाया है? ये तो आपको जनरली पता ही होना चाहिए। तो ये लगाया है वन वन एट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, एक सौ अट्ठारह चाइनीज़ ऐप पर बैन बैन लगाया। इससे पहले भी शायद 101 कुछ टर्म थी जिन पर बैन लगाया गया था। तो ये अच्छा कदम भी है और कह सकते हैं कि जो हमारी सोशल सिक्योरिटी होती है उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेक्ट किया जाए, ठीक है। तो अब चाइना की यहाँ पर बात आई है तो चाइना यहाँ पर देख सकते हैं, चाइना की राजधानी बीजिंग है। राष्ट्रपति कौन है? आपको पता ही है, शी जिनपिंग जी हैं। और चाइना और रशिया के बीच बफर स्टेट मंगोलिया है। बाकी चाइना में मेकांग नदी भी है, आपको ये याद रखना है। और ईस्ट चाइना सी ये है। और जो ताइवान है वो जो आपको पता है जिस पर ये अपना कब्जा जमाता है ताइवान, तो ये है ताइवान, ठीक है। इसको ये अपना हिस्सा बताता है। और ताइवान की राजधानी ताइपे। तो आपको याद रखना है। बाकी तो मैप में और देख लीजिएगा लोकेशन, ये नेपाल है, यहाँ पर म्यांमार है, ठीक है, यहाँ पर बांग्लादेश है, ठीक है। तो ये सभी बाउंड्री टच कर रहे हैं चाइना से। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कश्मीरी, डोगरी, हिंदी, अंग्रेजी और किस भाषा को जम्मू कश्मीर की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी दी है? मीन्स अब नई लैंग्वेज एक ऐड कर दी है वहाँ की भाषा के लिए, तो वो कौन सी भाषा है? तो वो है ऑप्शन नंबर सी उर्दू, ठीक है। उर्दू को जम्मू कश्मीर की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी दे दी गई है। और यहाँ पर जम्मू कश्मीर के मैप में देख लेते हैं लोकेशन।
ये है जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। और श्रीनगर ये है, और कारगिल जो हुआ था वो यहीं पर है प्लेस। सबसे हाईएस्ट जो वार था ये कारगिल का ही था वर्ल्ड में भी, ठीक है। अब इधर देख सकते हैं आप, ये लाइन ऑफ कंट्रोल है, एल ओ सी, ये तो है भारत और पाकिस्तान के बीच, और लाइन ऑफ एक्चुअल जो कंट्रोल है वो है भारत और चाइना के बीच, एल ए सी, ये भी आपको याद रखना है। अब इधर जो स्टेट बना है लेह, इतना लगभग एरिया डिवाइड करके लेह यानी कि लद्दाख को बनाया गया है। और यहाँ से आप याद रखिएगा कि जम्मू कश्मीर के बारे में भी इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको पता ही है, राज्यपाल कौन है जम्मू कश्मीर के, वो तो हैं ही मनोज सिन्हा जी हैं। बाकी जम्मू कश्मीर से और भी क्वेश्चन बनते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जैसे कि जम्मू कश्मीर में कुछ नेशनल पार्क है दाचीगाम, दाचीगाम जो नेशनल पार्क है वो कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर। किश्तवाड़ भी जम्मू कश्मीर है, और हेमिस नेशनल पार्क ये भी कहाँ है? जम्मू कश्मीर। और इम्पोर्टेंट याद रखिएगा जो पासिस दर्रे हैं वो भी इम्पोर्टेंट है जम्मू कश्मीर के, जैसे जोजीला हुआ, ठीक है, जोजीला दर्रा कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर। और कराकोरम, तो कराकोरम कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर। और पीर पंजाल भी जम्मू कश्मीर, बनिहाल जम्मू कश्मीर, और बुर्जिल, बुर्जिल भी जम्मू कश्मीर में। तो इतने आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी फैक्ट हैं वो याद रखने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की शुरुआत कर, सॉरी, शुरू देखते हैं। हाल ही में जारी वैश्विक सौर कंपनियों की नवीनतम रैंकिंग में भारत के किस ग्रुप को टॉप पर रखा गया? मीन्स जो सौर कंपनियां होती हैं, सोलर कंपनीज की जो रैंकिंग जारी की गई है उसमें किस भारत के ग्रुप को टॉप पर रखा गया है? तो वो रखा गया है option number A, Adani group को, ठीक है, अडानी ग्रुप को। अब ये वैश्विक सौर कंपनियां की जो रिपोर्ट है वो जारी कौन करता है? तो ये मैरी कॉम कैपिटल नाम की एक कंपनी है जो इसको जारी करती है। इसका मकसद यही होता है कि ग्लोबली जो भी ग्रुप्स वगैरह हैं या जो भी कंट्री है वहाँ पर वैश्विक लेवल पर, आप कह सकते हैं वर्ल्ड लेवल पर सोलर लाइट, सोलर एनर्जी को कितना बढ़ावा दिया जा रहा है, तो उसी के पर्पज़ से जो रैंकिंग है वो जारी की जाती है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि इस पर भारत के कौन सा ग्रुप टॉप पर है? अडानी ग्रुप है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर, और अडानी ग्रुप के अगर वर्तमान के अध्यक्षता बात करते हैं तो अध्यक्ष हैं वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट हैं गौतम अडानी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वार्षिक परीक्षाओं के लिए तीस परसेंट सिलेबस कम करने का फैसला किया? ड्यू टू कोरोना सब ये कंडीशंस चेंज हो रही हैं इस समय, तो ये क्या है? हिमाचल प्रदेश, ठीक है, हिमाचल प्रदेश ने किया है। अब हिमाचल प्रदेश लोकेशन में यहाँ पर देख सकते हैं, यह है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान सीएम कौन है? जयराम ठाकुर। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय। तो इतने तो हो गए जनरल फैक्ट। इससे अलग देख लेते हैं, पिन वैली नेशनल पार्क, ये भी कहाँ पर है? ये भी हिमाचल प्रदेश में है, पिन वैली नेशनल पार्क। और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट दर्रे हैं हिमाचल प्रदेश के, पासेस हैं, जैसे रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश। और बाड़ालाचाला और शिपकीला, ये तीनों रोहतांग, बाड़ालाचाला और शिपकीला तीनों पासेस कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह किस तिथि को मनाया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये मनाया जाता है वन September को। आपको पता है प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में September को न्यूट्रिशन मंथ घोषित किया है, पोषण महीना कह सकते हैं आप, उसको घोषित किया गया है September मंथ को। तो वन September को तो राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाते हैं, नेशनल न्यूट्रिशन वीक। तो आपको इतना इस क्वेश्चन से याद रखना है। आज का क्वेश्चन है, वर्तमान में बज्जू भाई वाला किस राज्य के राज्यपाल हैं? आपको कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर देना है और बाकी आंसर की आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा दी गई है। मिलते हैं ऐसे क्वेश्चन टॉप क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।